नमस्कार, बहुत स्वागत है आपका। आप देख रहे हैं Grand Dharma Sanmarg. पूजा करते समय दीपक जलाने से हम भगवान से जुड़ जाते हैं और दीपक जब हम जलाते हैं तो प्रार्थना भी जल्दी स्वीकार होती है। जब आप भगवती देवी का के सामने आप दीपक जलाते हैं तो तिल के तेल का दीपक जलाना चाहिए या और उसमें मौली धागा की बाती डालिए। देवताओं को प्रसन्न करने के लिए देसी घी का दीपक जलाइए और शत्रुओं से मुक्ति पाने के लिए सरसों के तेल का दीपक जलाइए और उसमें लौंग या फिर आप चाहें तो काली मिर्च डालकर जलाइए, ये सर्वोत्तम होगा। और देवताओं को अनुकूल करने के लिए आप जब दीपक जलाते हैं तो उसमें आप लाल धागे की बत्ती का प्रयोग करें। भगवान सूर्य की पूजा एक या सात बत्तियों से करने का विशेष महत्व है। अगर आप भगवान सूर्य को प्रसन्न करना चाहते हैं तो फिर आप एक बाती का दिया या सात बाती का दिया जलाएं, लेकिन माँ भगवती को प्रसन्न करने के लिए नौ बाती का दीपक जलाना चाहिए या एक ही दीपक में नौ बाती डालें। हनुमान जी और शिव जी को प्रसन्न करने के लिए पांच बत्तियों का दीपक जलाना चाहिए। अनुष्ठान में पांच दीपक जलाने का विशेष महत्व है। वैसे तो आप दीपक बहुत तरह का यूज करते होंगे, सोना, चांदी, कांसा, तांबा, लोहा, लेकिन दीपक जलाने के समय अगर उसके नीचे आप अनाज रखें तो सभी कष्टों से मुक्ति मिलती है। यानी दीपक जलाने के समय अगर उसके नीचे गेहूं रखें तो धन धान्य की वृद्धि होती है। चावल रखने से महालक्ष्मी की कृपा होती है। काला तिल उड़द रखने से काली भैरव, शनिदेव और क्षेत्रपाल हमारी रक्षा करते हैं। और दीपक के अंदर अगर गुलाब की पंखुड़ी या लौंग रख दें तो जीवन की समस्त परेशानियां समाप्त होकर सुगंध से भर जाता है हमारा जीवन। तो विभिन्न धातुओं का महत्व भी है दीपक जलाने में और उन दीपकों से हमारी समस्त मनोकामनाएं भी पूर्ण होती हैं। देखिए, कई बार क्या होता है, हम सोना, बहुत सारे लोग सोना का दीपक जलाते हैं। सोने का जब दीपक जलाइए तो वेदी के मध्य भाग में गेहूं का आसन देकर चारों तरफ कमल का पुष्प या गुलाब की पंखुड़ी बिखेर कर ही स्थापित करें और इसमें सिर्फ गाय के घी का डालें और लाल धागे की बत्ती। इसका मुख हमेशा पूरब की ओर रहता है और घी डालते हैं और इस तरह से आप पूजा करते हैं तो धन बढ़ता चला जाता है, बुरी शक्तियों से रक्षा होती है। चांदी का दीपक जब आप जलाइए तो चावल का आसन देकर सफ़ेद गुलाब या अन्य फूलों की पंखुड़ी चारों तरफ बिखेर कर पूरब दिशा में स्थापित करें और इसमें भी घी का ही दीपक जलाइए और लाल धागे की बा-, बाती का प्रयोग करें, धन वृद्धि होता है। जब आप तांबे का दीपक जलाएंगे तो इसमें लाल मसूर की दाल और आसन देकर चारों तरफ लाल फूलों की पंखुड़ी बिखेर कर दक्षिण दिशा में स्थापित किया जाता है और इसमें तिल का तेल डाला जाता है और आप इसमें रुई की बत्ती बना सकते हैं।
तिल का तेल डालने से तांबे के दीपक में आपका मन बढ़ता है और शत्रुओं से, अनिष्टों से रक्षा। अगर हर शनिवार के दिन अपने घर के मुख्य दरवाजे पर बाहर की तरफ बाएं तरफ घर से निकलते ही अगर आप एक सरसों के तेल का दिया जलाएं तो ऐसा करने से पितृदेव प्रसन्न होते हैं और पितृदोष भी आपका समाप्त हो जाता है। जीवन में किसी चीज़ की कमी नहीं रहती, फिर चाहे वो इच्छा नौकरी की ही क्यों ना हो। और इसमें तिल का तेल डालें तो ऐसा करने से स्थिर धन की प्राप्ति होती है। लोहे के दीपक को उड़द दाल का आसन देकर आप यहाँ पर इसमें सरसों का तेल डालकर रुई की बाती होगी, जलाने से दुर्घटना से बचाव होता है। तो पूजा में नौ ग्रहों को अंकित किया जाता है और ऐसे में सोने का दीपक में सूर्य का वास होता है और इसी तरह से तमाम तरह के दीपक हर ग्रह को कंट्रोल करते हैं। जब आप दीपक जलाते हैं तो हमेशा ये कोशिश करें कि पूरी की पूरी बाती ना जले, इसी के लिए कुछ न कुछ दीपक में दिया जाता है और विशेष मनोकामनाओं के लिए ज़रूर डालें। अगर जीवन में श्री चाहते हैं तो विशेष दिन जब आप विशेष व्रत त्योहार हो तो कोशिश करें कि घी का दीपक जलाएं और इसमें एक दो पंखुड़ी केसर का डाल दें। अगर केसर ना हो तो गुलाब की पंखुड़ी भी दे सकते।